नमस्कार दोस्तों, आप सीखे चैनल में आपका स्वागत है आज मैं छे महिने से जेन साल की बेबी के लिए एक बेबी स्वेटर लाए हूँ तो इसके लिए मैंने बॉर्डर में साथ फंदे डाले हैं और अब हम इसको पांच भागों में विभाजित करेंगे तो बॉर्डर के लिए हम साथ फंदा उल्टा बना लेंगे तो ये हमारा साथ फंदे का बॉर्डर हो गया अब उन दूसरी और करेंगे और छे फंदा सीधा बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे तो ये हमारा फ्रंट पार्ट हो गया अब उन अपनी ओर करेंगे अगले फंदे में हम जाली डालेंगे ये हमारा first divider हुआ तो इसके दोनों तरफ हमें जाली डालना है तो फिर उन अपनी ओर कर लेंगे और उसके बाद 6 फंदा सीधा बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे तो ये फंदे छे फंदे जो हो गया है वो आस्तिन के हो गया है अब आस्तिन के बाद हमें divider बनाना है तो उन अपनी ओर करेंगे अगला फंदा जाली डेते हुए सीधा बना लेंगे उसके बाद उन अपनी ओर करेंगे और 18 फंदे हम सीधा बना लेंगे उन अपनी ओर करके ये हो गया back के फंदे ये 18 फंदे back के हो गया तो अब हमें उन अपनी ओर करना है और जाली देते हुए सीधा बनाएंगे ये हो गया third divider फिर उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते ह शे फंदे सीधे दो तीन चार पांच छे तो यह हो गया हमारा दूसरा भात अब उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए सीधा बना लेंगे यह हमारा फोर डिवाइडर हो गया इसके दूनों तरफ हमें जाली देना है तो उन अपनी ओर करेंगे और 6 फंदा सीधा बनाएंगे ये हमारा second फंद पार्ट हो गया 3, 4, 5, 6 और अब 7 फंदे बचे हैं तो ये हमारा बार्डर के फंदे हो गया तो 1, 2 फंदा बना उन अपनी ओर ऐसे चढ़ाएंगे यहां पे हमें बटन होल बनाएंगे तो उन अपनी और किया, दो फंदो को एक साथ लेंगे, एक उल्टा फंदा बनाएंगे, उन अपनी और करेंगे और एक उल्टा फंदा बनाएं, तो यहां पर दो का एक किया, यहां जाली पड़ गया, यानि कि जितने फंदे थे वापस उतने ही हो गया, और शेस फंदे उल्टे बना और रॉंग साइड से सभी फंदे उल्टे अब बार्डर के साथ फंदे उल्टे बना लेंगे साथ फंदा उल्टा हो गया अब यहां पे हम अपना दूसरा कलर अटाश करेंगे और कलर अटाश करने के बाद दो फंदों के बीच में यानि पहले और दूसरे फंदे के बीच में तीन लाइन नीचे ऐसे आएंगे एक लूप निकालेंगे और फिर दो फंदा सीधा एक दो नेक्स्ट दो फंदों के बीच में नेक्स्ट दो फंदों के बीच में तीन लाइन नीचे आएंगे देखिए ये एक दो और तीन तीन लाइन नीचे आएंगे एक लूप निकालेंगे फिर दो फंदा सीधा बनेंगे फिर दो फंदों के बीच में तीन लाइन नेचे आएंगे एक लूप निकालेंगे और फिर दो फंदा सीधा जाली वाला फंदा इसे हम सीधा बना लेंगे और ये हमारा डिवाइडर है तो उन अपनी और करेंगे और जाली देते हुए सीधा बना लेंगे फिर divider के दूसरी तरफ भी हमें जाली देना है इसलिए उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए सीधा अब फिर दो फंदों के बीच में तीन लाइन नीचे आएंगे एक लूप निकालेंगे और फिर जिन दो फंदों के बीच में हमने लूप निकाला था उन्हें अब हम सीधा बना लेंगे फिर नेक्स्ट दो फंदों के बीच में तीन लाइन नीचे आएंगे एक लूप निकालेंगे और फिर इन दोनों फंदों को जिसके बीच से हमने लूप निकाला था उन्हें हम सीधा बना लेंगे ऐसे ही दो दो फंदों के बीच से हम लूप निकालेंगे फिर उन दोनों फंदों को सीधा बना लेंगे और जाली जो है देखिए ये जाली वाला फंदा इसे हम सीधा बनाएंगे और ये डिवाइडर है तो इससे उन अपनी और करके इसके दोनों तरफ हमें जाली दे देना है अब फिर जाली वाला फंदा बुझ जाने के बाद अगले दो फंदे हैं तो उनके हम नीचे आएंगे एक दो तीन से लाइं नीचे एक लूप निकालेंगे फिर दो फंदो को सीधा अगले दो फंदे के तीन लाइन नीचे आएंगे एक लूप निकालेंगे और फिर दो फंदा सीधा तो इसी तरह करते हुए हम सारे फंदे बुन लेंगे, दो दो फंदों लूप निकालेंगे, फिर दो फंदा सीधा, फिर नेक्स्ट दो फंदों के बीच में तीन लाइन नीचे आएंगे, एक लूप निकालेंगे, फिर दो फंदे सीधे, नेक्स्ट दो फंदे के बीच में तीन लाइन नीचे आएंगे, एक लूप निकालेंगे, फिर दो नो फंदों को सीधा बुरनेगे, जाली वाला फंदा, इसे हम सीधा बुरनेंगे, और जाली के बाद के ऊपर हमें जाली देना है, तो उन अपनी ओर करेंगे, ये हमारा डिवाइडर का फंदा है, इसे सीधा बुरनेंगे, और फिर दिवाइडर के दूसरी तरफ भी हमें जाली देना है, तो उन अपनी ओर करेंगे, और जाली देते हुए सीधा, अब फिर हमारे पास ये दो फंदे आगए, तो दो फंदे के बीच में तीन लाइन नीचे आएंगे, एक लूप निकालेंगे, और फिर इन दोनों फ फंदे सीधे, नेक्स दो फंदे लेंगे, तीन लाइन नीचे आएंगे, एक लूप निकालेंगे, फिर इन दोनों फंदों को हम सीधा बुलेंगे, अब देखिए फिर जाली का फंदा आगया, तो इसे हम सीधा बुलेंगे, ये दिवाइडर है, तो इसके दोनों तरफ हमे जाले दे देना है और फिर दो फंदा दो फंदे के बीच में तीन लाइन नीचे एक लूप निकालेंगे फिर इन दोनों फंदों को सीधा बुलेंगे नेक्स दो फंदे के बीच में तीन लाइन नीचे आएंगे एक लूप निकालेंगे फिर इन दोनों फंदों को सीधा बना लेंगे अब यहाँ पे हमें बाडर के फंदे बनाने है तो इसके लिए हमें यहाँ पे उन अटाश करना पड़ेगा तो उन अटाश करने के बाद यह बाडर के साथ फंदे हैं इन्हें हम उल्टा पुन लेंगे और रॉंग साइट से बाडर के साथ फंदे उल्टे अब इन दोनों ऐसे उनको ऐसे क्रॉस करनेंगे दो फंदों को उल्टा पुनेंगे और यह देखिए जो हमने लूप निकाला था इसे हम स्लिप करनेंगे दो फंदो को उल्टा बुनेंगे लूप को स्लिप करेंगे बुने हुए दोनो फंदो को उल्टा बुनेंगे और लूप को स्लिप कर लेंगे तो इसी तरह करते हुए रॉंग सैट से यह देखिए यह जाली के फंदा है यह हम उल्टा बुनेंगे सभी फंदों को उल्टा बुनेंगे बस हमें लूप को स्लिप करना है सभी फंदे उल्टे बुने जाएंगे और लूप को बस हमें स्लिप करना है तो मैं सारे फंदे बुन के आपको दिखाते हूँ सभी फंदे बुने जा चुके हैं अब ये देखिए फिर बॉर्डर के फंदे आ गए इसलिए हमें इन दोनों धागों को ऐसे क्रॉस करना पड़ेगा और फिर बॉर्डर के सभी फंदे उल्टे अब हम फ्रंट साइड पे हैं तो बार्डर के सभी फंदे हम उल्टे बना लेंगे उन दूसरी और करेंगे, दोनों फंदों को ऐसे क्रॉस कर लेंगे अब यह जो हमने फंदा स्लिप किया था, उसको ऐसे लेंगे और दोनों फंदों को सीधा बुलेंगे यह जो हमने फंदे बुने थे इन्हें सीधा बुनेंगे स्लिप किया हुआ फंदा उठाएंगे और इन दोनों फंदों के उपर से इसे निकाल देंगे अब स्लिप किया हुआ फंदा इसे स्लिप करेंगे दोनों फंदों को सीधा बुनेंगे slip के हुआ फंदे को उठाएंगे और दोनों फंदों को इसके अंदर से निकाल लेंगे slip के हुआ फंदा इसे slip करेंगे दोनों फंदों को सीधा बुनेंगे slip के हुआ फंदा उठाएंगे इस तरह इसके उपर से इसे निकाल लेंगे अब ये दो फंदे देखिए इसको हम सीधा बनेंगे ये जाली का फंदा सीधा और फिर हमें डिवाइडर आ गया तो इसके लिए उन अपनी और करेंगे और जाली देते हुए सीधा फिर उन अपनी और करेंगे जाली देते हुए सीधा अगला फंदा इसे हम सीधा बनेंगे अब ये लूप आ गया तो इसको ऐसे स्लिप करेंगे दो फंदे को सीधा बनेंगे लूप को उठाएंगे और इन दोनों फंदों को इसके अंदर से ऐसे निकाल लेंगे लूप को स्लिप करेंगे दो फंदो को सीधा बुनेंगे लुप को उठाएंगे और इसको ऐसे इसके अंदर से निकाल लेंगे लुप को स्लिप करेंगे दोनों फंदो को सीधा बुनेंगे लुप को उठाएंगे और फंदो को इसके अंदर से निकाल लेंगे अब ये हम हमेरे अब जाली और इसके पहले वाला फंदा इसे हम सीधा बुन लेंगे उन अपनी और करेंगे ये डिवाइडर आ गया तो इसके दोनों तरफ हमें जाली देना है तो उन अपनी और करेंगे जाली देते हुए सीधा फिर उन अपनी और करेंगे और जाली देते हुए दो फंदे सीधे बना लेंगे और ये फिर लूप आ गया तो इसे स्लिप करेंगे दो फंदा सीधा बनेंगे और लूप को उठाएंगे और इन दोनों फंदों को इसके अंदर से निकालेंगे तो ऐसे ही हम सभी फंदे सीधे बुनेंगे लूप को उठाएंगे और दोनों फंदों को इसके अंदर से ऐसे निकालते जाएंगे और divider के दोनों तरफ हमें जाली बना लेंगे और wrong side से सबी फंदे उल्टे तो मैं wrong side complete करके आपको दिखाती हूँ दूसरे रंके उनसे चार लाइन बनाने के बाद अब border के बाद हम फिर third color अपना attach कर रहे हैं क्योंकि ये sweater हम multi color में बना रहे हैं तो पहला फंदा तीसरे रंके उनसे पहला फंदा सीधा बना लेंगे अब फिर हम देखिए next 2 फंदों के बीच में 3 लाइन निचे जैसे यह वी बना है यहीं से हम एक फंदा उठाएंगे एक लूप उठाएंगे और फिर next 2 फंदे इसे हम सीधा बना लेंगे फिर देखिए यह जो वी बना है यहां से हम एक लूप उठाएंगे और नेक्स दोफंदे इसे सीधा अगले दोफंदे के बीच में तीन लाइन नीचे आएंगे एक लूप निकालेंगे अगला दोफंदा सीधा अब यह दोफंदे हम सीधा बना लेंगे क्योंकि यहां पे हमारे पास लूप लेने के लिए जगा नहीं है तो इन दोफंदों को हम सीधा बना लेंगे और यह हमारा डिवाइडर है तो उन अपनी और करेंगे और जाली देते हुए सीधा दिवाइडर के दोनों तरफ हमें जाले देना है तो उन अपने और करेंगे और दो फंदे सीधे बना लेंगे अब नेक्स दो फंदे में तीन लाइन नेचे आएंगे एक लूप निकालेंगे फिर अगले दो फंदे सीधे नेक्स दो फंदे लेंगे उन दो फंदों के बीच में तीन लाइन नेचे आएंगे एक लूप निकालेंगे फिर अगले दो फंदे सीधे नेक्स दो फंदे के बीच में तीन लाइन नीच आएंगे देखे ये वी बना हुआ है यहीं से हमें ऐसे लूप उठाना है लूप उठा लिया थोड़ा ऐसे किचेंगे दो फंदा सीधा तो देखे ये बना है तो यहां से लूप उठाएंगे दो फंदे सीधे बनाएंगे और नेक्स दो फंदे इन्हें भी हम सीधे बना लेंगे अब ये हमारा डिवाइडर आ गया तो उन अपनी और करेंगे और जाली देते हुए सीधा फिर उन अपनी और करेंगे और जाली देते हुए दो फंदे सीधे बना लेंगे एक दो अब नेक्स दो फंदे के बीच में तीन लाइन नीचे आएंगे और एक लूप निकालेंगे और फिर अगले दो फंदे सीधे फिर नेक्स दो फंदे के बीच में तीन लाइन नीचे आएंगे एक लूप निकालेंगे और दो फंदे सीधे अब देखिए ये डिवाइडर के पहले दो फंदे सीधे हैं ये एक जाली वाला फंदा और एक इसके पहले वाला फंदा है तो इन दोनों को हम सीधा बना लेंगे और डिवाइडर के दोनों तरफ हमें जाली देना है तो उन अपनी और करेंगे जाली देते हुए सीधा फिर उन अपनी और करेंगे और डिवाइडर के बाद देखिए ये दो फंदे है तो इन्हें हम सीधा बना लेंगे और अब फिर हम लूप निकालते जाएंगे लूप निकालेंगे और फिर दो फंदे सीधा फिर लूप निकालेंगे अब जितनी ये ऐसे V बने हैं वहाँ पर हम को लूप निकालना है और divider के पहले जो दो फंदे हैं एक जाली वाला एक उसके पहले वाला फंदा इन दोनों को सीधा बुनना है फिर डिवाइडर के बगल में हमें जाली देना है दोनों साइड में फिर डिवाइडर के इस साइड भी जो दो फंदे हैं उसे हमें सीधा बुन लेना है उसके बाद फिर ऐसे लूप निकालते जाएंगे और दो दो फंदे सीधा बुनते चले जाएंगे अब देखिए जितने ये वी बने हैं सब में हमें ऐसे लूप निकालना है फिर दो फंदे सीधा बनना है यहां पर जोहां दोनों फंदे ऐसे बीशे मिलने हैं वहां से हमें ऐसे लूप निकालना है और फिर दो फंदे सीधा और लास्ट फंदा इसे सीधा बुनेंगे उनको आपस मैसे क्रॉस करेंगे और बार्डर के फंदे उसे हम उल्टा बुनेंगे चुक्कि हम नौ नमबर की सलाई से बुन रहे हैं तो बार्डर के फंदे थोड़ा टाइट बुनेंगे रॉंग साइट से सभी फंदे उल्टे बुने जाएंगे और लूप को स्लिप कर लेंगे सभी फंदे उल्टे बनाएंगे और लूप को स्लिप कर लेंगे बुने हुए फंदे उल्टे और लूप को स्लिप कर लेंगे अब फिर यह हमारे तीसरे रंग के उनसस का तीसा लाइन है तो ऐसे दोनों उनको ऐसे आपस में क्रॉस कराएंगे और अगला फंदा सीधा बुनेंगे ये लूप का फंदा इसे स्लिप करेंगे अगले दो फंदे सीधे और लूप को उठाएंगे और इन दोनों फंदों के उपर से ऐसे चढ़ा देंगे लूप का फंदा इसे स्लिप करेंगे अगले दो फंदे को सीधा बुनेंगे लूप का फंदा इसे उठाएंगे और इन दोनों फंदों को इसके उपर से ऐसे चढ़ा देंगे लूप का फंदा स्लिप करेंगे नेक्स दो फंदे सीधे लूप को उठाएंगे और लूप के अंदर से इन दोनों फंदों को ऐसे निकालेंगे देखिए हमारा ये डिजाइन अब दिखना शुरू हो गया है अब नेक्स्ट फंदे अब यहाँ पर सीधे है तो इसे हम सीधा ही बुलेंगे तो तीन फंदे ये सीधे हो गया अब ये डिवाइडर है तो डिवाइडर के दोनों तरफ हमें जाले देना है और सीधे फंदों को सीधा बुलेंगे लूप को स्लिप करेंगे बुने हुए फंदे को सीधा बुलेंगे और लूप को उठाएंगे और दोनों फंदों को इसके अंदर से इसे निकाल लेंगे लूप को स्लिप करेंगे दोनों फंदों को सीधा बुनेंगे लूप को उठाएंगे और दोनों फंदों को इसके अंदर से इसे निकाल लेंगे लूप को स्लिप करेंगे दोनों फंदों को सीधा बुनेंगे लूप को उठाएंगे और दोनों फंदों को इसके अंदर से ऐसे निकाल लेंगे लूप को स्लिप करेंगे दोनों फंदों को सीधा बुनेंगे लूप को उठाएंगे और इसके अंदर से ऐसे दोनों फंदों को निकालेंगे अब देखिए यहाँ पे अपचुके लूप नहीं है तो इन फंदों को सीधा बुलेंगे दिवाइडर के दोनों तरफ हमें जाली देना है तो उन अपनी और करेंगे जाली देते हुए सीधा फिर उन अपनी और करेंगे और जाली देते हुए सीधा अब यहाँ पे लूप नहीं है तो इसे हम सीधा बुलेंगे लूप को स्लिप करेंगे नेक्स दो फंदे सीधे लूप को उठाएंगे और दोनो फंदो को इसके अंदर से ऐसे निकाल लेंगे तो जहां जहां ये देखिए लूप को स्लिप करते जाएंगे दो फंदो को सीधा बुनते जाएंगे लूप को उठाएंगे और दोनों फंदों को इसे इसके अंदर से निकाल लेंगे और जहां पर यह डिवाइडर है वहां पर जितने सीधे फंदे उन्हें सीधा बुलेंगे और रॉंग साइड से सबी फंदे उल्टे बॉर्डर के फंदे बुने जा चुके हैं अब हम वापस अपने थर्ड कलर से यानि कि बॉर्डर वाले कलर से डिजाइन बनाएंगे तो देखे यह डिजाइन जो है चाल लाइन का डिजाइन है और जो भी बन रहा है वहीं से हमें लूप निकालना है और पहले लाइन में ही हमें लूप निकालना है तो अब दूसरी और करेंगे औ बीच में तीन hadi देख नेशा जो है यह बैसे हम एक लूप निकाल लेंगे और फिर इन दोनों फंदो containing और सीधा बना लेंगे इो के फिर यह द दोनों ऐसे आई हैं तो यहां से हम फिर प्खक लूप निकालेंगे और नेक्स दो फंदे सीधे लूप निकालेंगे अगले दोफंदे सीधे लूप निकालेंगे अगले दोफंदे सीधे फिर यहां से हम लूप निकालेंगे देखिए यह एक दो तीन लाइन नीचे यहां से हम लूप निकालेंगे और अगले दोफंदे सीधे जाली को हम सीधा बना लेंगे और दिवाइडर के दोनों तरफ हमें जाली देना है तो उन अपनी ओर करेंगे जाली देते हुए सीधा उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए सीधा फिर यहां नीचे से एक लूप निकालेंगे फिर अगला दो फंदा सीधा अब देखिए यहां आया है तो यहां से एक लूप निकालेंगे अगले दो फंदे सीधे तो इसी तरह हम एक रंग के उनसे चार लाइन बनाएने के बाद अगला चार लाइन दूसरी रंग के उनसे बनाएंगे और डिवाइडर के दोनों तरफ हमें जाली देते जाना है तो हम ऐसे तीनों कलर को बदल बदल के चाचा लाइन बनाते हुए साड़े पाँच इंच लंबा होने तक बनाएंगे तो साड़े पाँच इंच कम्प्लीट करके मैं आपको दिखाते हूँ तो देखिए फ्रेंट्स ये साड़े पाँच इंच के आसपास हो गया है और इस समय एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नौ दस क्यारा बारा तेरा चौदा पंद्रा और सूला जाली बन गया है तो अब इसके साथ ही हमारा ये अपर पार्ट त्यार हो जाता है और अब हम और ये देखने में ऐसा लग रहा है तो इसके साथ ही ये पार्ट अब खतम होता है अगले पार्ट में हम आस्तिन बनाएंगे थेंक्स फर वाचिं